मैं doctor Neera Singh, associate professor समाजशास्त्र। आज हम बात करेंगे अपराध के कारण संबंधी सिद्धांत की। इससे पहले मैंने आपको अपराध का अर्थ, परिभाषाएँ या और अपराध हम किसे कहेंगे, इन सारी बातों के बारे में हमने डिस्कशन किया था। अब प्रश्न ये उठता है कि अपराध के कारण क्या है, अपराध क्यों होते हैं। इसके संदर्भ में अलग अलग लोगों के अलग अलग मत हैं और इसी आधार पर अलग अलग विद्वानों ने अपने कुछ सिद्धांत दिए हैं जिनके बारे में आज हम बात करेंगे। इसमें से कुछ सिद्धांत तो ऐसे हैं जो 18वीं शताब्दी के अंत और 19वीं शताब्दी के प्रारंभ तक रहे और इन सिद्धांतों को अवैज्ञानिक माना गया। इसमें प्रेतशास्त्रीय सिद्धांत, स्वतंत्र इच्छा का सिद्धांत और सुखवादी सिद्धांत आते हैं। और दूसरी तरफ़ वो सिद्धांत है जो 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध से शुरू होकर अब तक चले आ रहे हैं, जिसमें भौगोलिक संप्रदाय, इटालियन संप्रदाय, मनोवैज्ञानिक, शारीरिक रचना संबंधी और समाजशास्त्रीय सिद्धांत आते हैं। अब इन्हीं के बारे में हम एक एक करके बात करेंगे। पहला, जैसे प्रेत शास्त्रीय सिद्धांत के बारे में बताया गया है, जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट होता है कि प्रेत आत्मा, जिनके बारे में आपने सुना होगा, जैसे हम भूत प्रेत की बात कहते हैं, और यह जो सिद्धांत है अपराध शास्त्र के इतिहास में सबसे पहला सिद्धांत है। और इसके जो समर्थक हैं वो ये मानते हैं कि कोई भी व्यक्ति अपराध स्वयं नहीं करता, बल्कि कोई प्रेतात्मा उस व्यक्ति के अंदर आ जाती है और वो उससे अपराध ही अपराध करवाती है। आदिम तथा ग्रामीण समाजों में आज भी यह मान्यता है कि व्यक्ति के शरीर में कोई एक आत्मा ऐसी प्रवेश कर जाती है जो उसे भड़काती है और व्यक्ति अपने वश में नहीं रहता और इसी स्थिति में वो समाज से भी नहीं डरता और समाज विरोधी व्यवहार करता है। और अपराधी को प्रेतात्मा के चुंगल से मुक्त करने के लिए अपराधी को इतना दंड दिया जाता है कि प्रेतात्मा भयभीत होकर उसके शरीर से भाग जाए। इस समय दंड की कठोर व्यवस्था प्रचलित थी और यह माना जाता था कि व्यक्ति तो निर्दोष है और जो दंड दिया जा रहा है वो व्यक्ति को नहीं दिया जा रहा बल्कि उस आत्मा को दिया जा रहा है और उस आत्मा को जितना दंड दोगे उतनी जल्दी वो उस शरीर से निकल जाएगी। ये धारणा मध्य युग तक प्रचलित रही। वर्तमान युग में इसे वैज्ञानिक धारणा का कोई महत्व नहीं है, क्योंकि यह अपराध के कारणों को व्यक्ति तथा समाज के बाहर खोजती है, इसलिए इसे अवैज्ञानिक माना गया है। दूसरा होता है स्वतंत्र इच्छा का सिद्धांत। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि स्वतंत्र इच्छा की हर व्यक्ति अपना कोई भी काम करने के लिए स्वतंत्र होता है और वो किसी भी सामाजिक नियम को मानने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता और न ही किसी व्यवहार को करने के लिए उस पर हम कोई दबाव डाल सकते हैं। और प्रत्येक व्यक्ति जो अपने व्यवहार करने के लिए स्वतंत्र है, चुनाव करने के लिए स्वतंत्र है, तो वो अपनी इच्छा के कारण से अपराध का चुनाव करता है और दूसरा नहीं करता है। किंतु इस सिद्धांत में कोई सामाजिक कारक दिखाई नहीं देता या उसकी उपेक्षा की गई है। और जैसा प्रेतवादी सिद्धांत था वैसा ही इस तरह के सिद्धांत में जो सिद्धांत के कारक हैं वो समाज से बाहर देखने की कोशिश की गई है। इसके अलावा शास्त्रीय या सुखवादी सिद्धांत, यह सिद्धांत सुखवादी मनोविज्ञान पर, जैसे कि किसी को कोई कठिन काम करना पसंद नहीं है, किसी को मेहनत करना पसंद है, और कोई व्यक्ति अपने जो इच्छा के लिए, अपने सुख दुख के लिए वो अपने जिस कार्य से जो सुख मिलता है, ज़्यादा सुख मिलता है, मान लीजिए एक मज़दूर सारा दिन काम करेगा और उसे तीन सौ रुपये मिलते हैं या पाँच सौ रुपये मिलते हैं, जो भी दिहाड़ी है उसकी वो मिलती है, और उसके बदले वो कंपैरिजन करे कि अगर मैं पॉकेट मार लूँ या कहीं चोरी कर लूँ तो मुझे इससे ज़्यादा मिल जाएगा, तो उसे सुख किसमें मिलेगा कि वो अनैतिक काम कर ले, पॉकेट मार ले, चोरी कर ले। जब वो ऐसा कंपैरिजन करके और उसमें सुख ढूंढता है तब वो समाज विरोधी या आपराधिक कार्य करता है। इस सिद्धांत के जो समर्थक हैं वो बेकरिया, बेंथम और फ्यूअरबेक हैं। यह सिद्धांत सर्वप्रथम बेकरिया ने प्रस्तुत किया और अपराध के प्रति बेकरिया की जो धारणा के मूल आधार थे वो पहला था अधिकांश लोगों का अधिकांश सुख, दूसरा था अपराध करते समय व्यक्ति सुख दुख की अपेक्षा सुख ज़्यादा अनुभव करता है, तीसरा इसमें बताया इन्होंने अपराध का अर्थ है समाज को हानि पहुंचाना।
अपराध की मात्रा हानि की मात्रा से ही निर्धारित होती है। अपराध कितना है वो ये इससे डिपेंड करता है कि उससे हानि कितनी हुई है। दंड का उद्देश्य बदला लेना नहीं, बल्कि अपराध रोकना है। अतः दंड इतना हो कि अपराध से मिलने वाले सुख की तुलना में अधिक हो, तभी वह उसको छोड़ेगा, नहीं तो वह उसको नहीं छोड़ेगा। इसके अलावा दंड अपराध की मात्रा के अनुसार ही दिया जाए। बेकरिया का मत इंग्लैंड और यूरोप में बहुत समय तक प्रचलित रहा। बेंथम भी सुखवादी दर्शन से प्रभावित थे। उनका मत था कि कानून का निर्माण समाज के हित में किया जाता है। जो व्यक्ति इन कानूनों का उल्लंघन करते हैं वे समाज की प्रसन्नता में बाधक है, क्योंकि कानून क्यों बनाए जाते हैं? जिससे लोगों के हित सुरक्षित रहें, लोग बाग जो हैं वो अपने काम को सही ढंग से कर सके। लेकिन जो अपराधी हैं वो लोगों के सुख में बाधा पहुंचाते हैं, अतः दंड अनिवार्य है अपराध को रोकने के लिए। दंड के समय अपराधी की स्थिति को भी ध्यान में रखना चाहिए। तीसरे समर्थक फ्यूअरबेक हैं। इन्होंने अपराध, दंड और कानून का सहसंबंध स्थापित किया और कहा कि कानून के अभाव में अपराध को नहीं समझा जा सकता, क्योंकि अगर कोई कानून ही नहीं है तो अपराध क्या हुआ, फिर तो कोई भी कार्य हमारा अपराध नहीं है। और बिना अपराध के दंड भी संभव नहीं है और दंड से ही समाज व्यवस्था और स्थायित्व संभव है। यानी कि अगर कोई कानून बना देते हैं हम और उसके लिए कोई दंड नहीं है तो उस कानून का अपने आप में कोई महत्व नहीं है। और दंड ही ऐसी स्थिति है जो समाज में स्थायित्व लाता है। अन्य सिद्धांतों की जो हम बात करते हैं उसमें समाजशास्त्रीय सिद्धांत के अनुसार अपराध एक ऐसा कृत्य है जो समाज के लिए हानिकारक है। समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से अपराध उन क्रियाओं का नाम है जो सामाजिक रूढ़ी और प्रथाओं को तोड़ते हैं, परंतु दूसरों के लिए आवश्यक नहीं है कि आधुनिक युग की विधि पुस्तकों में इसका उल्लेख हो। मतलब कानून उस बात का विरोध करता हो ये आवश्यक नहीं है, लेकिन समाज अगर उसका विरोध करता है तो वो अपराध है। ऐसा समाजशास्त्रीय सिद्धांत के जो समर्थक हैं वो मानते हैं। उसके अलावा सामाजिक विधि सिद्धांत।
यह सिद्धांत अपराध के सामाजिक और कानून दोनों का मिश्रित फल है। इस सिद्धांत के अनुसार अपराध की विधि शास्त्रीय सिद्धांत और समाजशास्त्रीय सिद्धांत दोनों की कमियों को इसमें दूर करने का प्रयास किया गया है कि ना केवल कि उसे हम अपराध कहें जो समाज कहता है, समाज के नियम है, प्रथाएँ हैं, रीति रिवाज हैं, और न ही केवल कानून के विपरीत व्यवहार को। इस सिद्धांत के अनुसार अपराध वह असामाजिक कार्य है जो कानून के द्वारा वर्जित है और जिसके लिए दंड बना हुआ है, दंड विधान बना हुआ है। इस सिद्धांत की तीन मुख्य बातें हैं। नंबर एक, अपराध वह कार्य है जो समाज के लिए हानिकारक हो और कानून के द्वारा वर्जित हो, यानी कि समाज से जिसको हानि पहुँचती हो और कानून उसका विरोध करता हो। दूसरे, अपराधपूर्ण कार्य के लिए दंड विधान होता है जिससे अपराधी को दंड मिलता है, क्योंकि अपराध अगर कोई कार्य किया जाता है और उसके लिए कोई दंड नहीं है तो उसे हम अपराध नहीं कहेंगे। तीसरा, एक वर्ग विशेष समाज के लिए कानून बनाता है, उसको समाज पर लादता है और इसी के द्वारा सामाजिक कार्यों की दशा निश्चित होती है कि कौन से कार्य उचित हैं और कौन से कार्य उचित नहीं हैं। अपराध की ये वर्तमान व्यवस्था भी उपयुक्त नहीं है क्योंकि ये अपराध की संपूर्ण परिस्थिति को ध्यान में नहीं रखती। इसके अलावा नेक्स्ट सिद्धांत है भौगोलिक कारक, ये कारक संबंधी सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार भौगोलिक परिस्थितियां ही अपराध का निर्धारण कर, करती हैं। जैसे घनी जनसंख्या वाले स्थानों पर अपराध अधिक होते हैं और कम जनसंख्या वाले क्षेत्रों में अपराध कम होते हैं। फ्रांस के क्वेटलेट तथा ग्वेरी ने अपराध का ताप संबंधी सिद्धांत दिया। इनका कहना है कि गर्मियों में व्यक्ति के विरुद्ध अपराध होते हैं और सर्दियों में संपत्ति के विरुद्ध अपराध अधिक होते हैं। उपजाऊ भूमि, अनुकूल वर्षा और प्राकृतिक साधनों की अधिकता होने पर अपराध कम होंगे और इसके विपरीत परिस्थितियाँ होने पर अपराध अधिक होंगे, यानी कि उपजाऊ भूमि नहीं होगी, अनुकूल वर्षा नहीं होगी। यानी कि कहने का तात्पर्य यह है, लोग जब लोगों के जनजीवन में दिक्कतें आती हैं, आम जो आवश्यकताएँ हैं, बेसिक जो नीड्स हैं वो पूरी नहीं हो पाती, तो अपराध बढ़ते हैं। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि भौगोलिक पर्यावरण का प्रभाव मानव स्वभाव पर पड़ता है, किंतु पर्यावरण और अपराध का सीधा संबंध नहीं है। यदि भौगोलिक कारक ही अपराध के लिए उत्तरदायी होते तो क्या कारण है कि एक ही प्रकार के भौगोलिक पर्यावरण के में रहने पर एक व्यक्ति अपराध करता है और दूसरा नहीं करता? फिर तो सभी को अपराध करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता।
और नेक्स्ट है परारूपवादी सिद्धांत। परारूपवादी सिद्धांत के जो समर्थक हैं, वो ये मानते हैं कि अपराधी जन्मजात होते हैं। इस सिद्धांत के आधार पर यह माना जाता है कि अपराधी की एक विशेष शारीरिक रचना होती है जो अन्य व्यक्तियों से अलग है और ये शारीरिक विशेषताएँ अपराधी को वंशानुक्रम से प्राप्त होती हैं। यानी कि जब एक, यानी कि माँ बाप अगर अपराधी हैं तो उनका बच्चा भी अपराधी होगा। वंशानुक्रम से एक हेरिडिटी करेक्टर उनमें आता है और कि व्यक्ति का जो अपराधी बनेगा या नहीं बनेगा, ये उसके जन्म के ऊपर ही निर्भर होता है। उसकी कुछ ऐसी विशेषताएँ इसके समर्थकों ने बताई हैं कि अगर वो विशेषताएँ किसी व्यक्ति में हमें देखने को मिलती हैं तो ऐसे व्यक्ति अपराधी बनेंगे। इसमें इटेलियन मत, इसमें तीन प्रकार के मत हैं। पहला है इटेलियन मत। इटेलियन मत के जो प्रवर्तक हैं या समर्थक हैं, वो लोम्ब्रोसो हैं। और लोम्ब्रोसो ये मानते हैं कि अपराधी जन्मजात होते हैं। इनके अनुसार अपराधी जन्म से ही विलक्षणताओं से युक्त होते हैं, यानी कुछ ऐसे विलक्षण लक्षण उनमें देखने को मिलते हैं जो सामान्य व्यक्तियों में नहीं होते। दूसरा, अपराधियों के चेहरों के विभिन्न अंगों में असमानता के आधार पर सरलता से समझा जा सकता है। तीसरा है कि उनमें शारीरिक विलक्षणताएँ अपराध के कारण नहीं होती, बल्कि वो अपराध का सूचक होती है। यानी कि उसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि ये व्यक्ति अपराधी बनेगा। लोम्ब्रोसो इटली की सेना में डॉक्टर थे और सेवा काल के दौरान इन्होंने देखा कि कुछ सैनिक अनुशासन प्रिय हैं, किंतु कुछ उद्दंड हैं। अपराधी सैनिकों की शरीर रचना और सामान्य सैनिकों की शरीर रचना में विशेष अंतर था। अपराधी सैनिकों ने अपने शरीर पर गंदी तस्वीर गुदवा रखी थी, जबकि जो सामान्य सैनिक थे, उन्होंने सरल तस्वीरें। ये तस्वीर उनके स्वभाव की सूचक थी। उन्होंने इटली की जेलों का भी अध्ययन किया और पाया कि शरीर रचना और मानसिक विशेषताओं में घनिष्ठ संबंध है। यानी कि जो मानसिक क्रियाएँ हमारी होती हैं, वो शारीरिक जो बनावट है उसको प्रभावित करती है या एक तरह से हमारे व्यवहार को प्रभावित करती है। दूसरा इसमें है मानसिक दोष संबंधी। इसके समर्थक गेरो फेलो हैं। ये लोम्ब्रोसो के विचार से प्रभावित होकर उनके समर्थक थे और इन्होंने यह स्वीकार किया कि अपराधी जन्मजात होते हैं।
तो लोम्ब्रोसो तो कहते हैं जन्म शारीरिक विशेषताओं के को महत्व देते हैं, किंतु ये शारीरिक विशेषताओं के स्थान पर मानसिक विशेषताओं का उल्लेख करते हैं। इनका मत है, इनके मत की चार प्रमुख बातें हैं। नंबर एक, लगभग सभी अपराधी मानसिक दृष्टि से निर्बल होते हैं। मानसिक दृष्टि से निर्बल का मतलब है कि कमज़ोर उनका सोचने की क्षमता होती है और विषम परिस्थितियों में वो सही निर्णय नहीं ले पाते। दूसरा, मानसिक दृष्टि से निर्बल व्यक्ति जो विषम परिस्थितियाँ होती हैं, सामान्य जीवन चलता रहता है तब तो कोई बात नहीं, विषम परिस्थितियाँ होती हैं तो वो उसमें अपराध करते हैं क्योंकि उनमें कानून को समझने और कानून को भंग करने के और उसके परिणामों को अनुभव करने की क्षमता नहीं होती। तीसरा, मानसिक निर्बलता एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती है, यानी कि जो व्यक्ति मानसिक रूप से निर्बल है इसलिए वो अपराध करता है और ये मानसिक निर्बलता हेरिडिटी कैरेक्टर है, वंशानुक्रमित है। एक व्यक्ति अगर मानसिक दोष का शिकार है तो उसके आगे आने वाली पीढ़ियों में भी ये दोष होने की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो जो बात लोम्ब्रोसो ने कही कि शारीरिक विलक्षणताएँ के कारण से व्यक्ति अपराध करता है और ये हेरिडिटी कैरेक्टर है, सेम वही बात यहाँ पर इन्होंने मानसिक दोष से संबंधित रूप में कही है। और अपराध को रोकने के लिए मानसिक रूप से निर्बल व्यक्तियों का अंत करना ही एकमात्र उपाय है, ऐसा गैरोफेले मानते हैं कि ये चीज़ें ख़त्म नहीं हो सकती क्योंकि जो मानसिक रूप से कमज़ोर हैं उनका जो स्थितियाँ हैं वो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होंगी। और तीसरा जो समर्थक हैं वो एनरिको फेरी हैं। एनरिको फेरी का कहना है कि जब व्यक्ति पारिवारिक परिस्थितियों अथवा किसी अन्य कारण से मानसिक दबाव महसूस करता है तो वह अपनी दमित इच्छाओं के प्रति अपनी दमित इच्छाओं के प्रति किसी न किसी रूप में उन्हें कहीं ना कहीं अभिव्यक्त करता है। इस प्रकार प्रारंभिक इच्छाओं को दबा लेना अपराध का कारण बन जाता है। यानी कि किसी भी व्यक्ति के जो दमित इच्छाएँ होती हैं, जहाँ कुंठा पैदा हो जाती है, वो इच्छाओं को दबा लेना, चाहे वो किसी भी कारण से हो, वो व्यक्ति में अपराध का कारण बनती हैं और इस प्रकार के दबाव से जो है एक मानसिक तनाव पैदा होता है और अपराध ऐसी स्थिति में अवश्य संभावी हो जाता है। ये शारीरिक और मानसिक विशेषताओं के साथ साथ भौतिक और सामाजिक पर्यावरण को भी अपराध के लिए उत्तरदायी मानते हैं। इनका कहना है कि जिस प्रकार एक निश्चित तापक्रम पानी का एक पिंड रसायन वस्तु की एक निश्चित मात्रा को घुला देगा, उसी प्रकार निश्चित व्यक्ति और भौतिक दशाओं के साथ एक निश्चित सामाजिक पर्यावरण में, एक निश्चित संस्था में न कम और न अधिक अपराध किए जाएँगे। यानी कि अगर सोशल कंडीशंस, हमारा सामाजिक एटमॉस्फेयर, भौगोलिक पर्यावरण, परिस्थितियाँ एक सी होंगी तो जिस तरह से पानी में कोई भी रसायन हम डालते हैं तो वो एक टाइम के बाद घुलता ही है। तो ऐसे ही अगर ऐसी कुछ परिस्थितियाँ होती हैं तो ऐसी परिस्थितियाँ व्यक्ति को थोड़ा या ज़्यादा अपराध करने के लिए मजबूर करती हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे जहाँ जनसंख्या ज़्यादा होगी तो वहाँ पर अपराधों की मात्रा भी ज़्यादा होगी, कहीं कम हो जाएगी तो कहीं ज़्यादा होगी। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि जनसंख्या के बढ़ने के साथ अपराध नहीं बढ़ेंगे, उसकी मात्रा निश्चित रूप से बढ़ेगी। और दमित इच्छाओं के बारे में जैसे मैंने कल भी आपसे बताया था कि जो एक कुंठा होती है या दमित इच्छाएँ होती हैं, वो उन इच्छाओं को किसी ना किसी रूप में निकालता है व्यक्ति, और वो आवेश में, आवेग में अपराध का रूप धारण कर लेती हैं। निठारी कांड के बारे में कल मैंने आपको बताया था कि किस तरह से एक व्यक्ति छोटे बच्चों के साथ में दुर्व्यवहार करता था और उनको मार देता था। उसके अलावा अब लोम्ब्रोसो जो अपराध को एक जन्मजात मानते हैं और और अन्य जो समर्थक हैं वो भी इस तरह की बात करते हैं, चाहे वो मानसिक दोष के कारण से हो या दमित इच्छाओं के कारण से हो। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये परिस्थितियों के आधार पर अपराध को एक जन्मजात जो कारण है या व्यक्ति जो है अपराधी जन्मजात होते हैं, अपराधी जो होते हैं वो जन्मजात होते हैं। लेकिन इस मत को पूरी तरह से स्वीकार नहीं किया गया और इस मत की आलोचना की गई। इटालियन संप्रदाय की अनेक विद्वानों ने आलोचना की। गोरिंग ने 12 वर्ष तक 3000 अपराधियों का अध्ययन करके पाया कि अपराधी और गैर अपराधी की शरीर रचना में कोई अंतर नहीं होता। यदि अपराधी आदि मानव का प्रारूप है तो क्या सभी आदि मानव अपराधी थे? ऐसा नहीं है। दूसरा, इस सिद्धांत को आज कोई भी स्वीकार नहीं करता क्योंकि अपराधी जन्मजात नहीं होते। लोम्ब्रोसो ने अपराध के लिए शारीरिक परिस्थितियों के प्रभाव को ध्यान में नहीं रखा। जन्मजात कुछ कारण ऐसे हो सकते हैं। शारीरिक दोष क्या करते हैं, व्यक्ति में एक कुंठा पैदा कर देते हैं, एक उसे समाज के प्रति एक द्वेष की भावना पैदा कर देते हैं और वो एक कारण बन जाता है। लेकिन लोम्ब्रोसो ने इसका कहीं कोई जिक्र नहीं किया।
जैसे गंदे साथी, बुरा पड़ोस और गंदी बस्ती, बेकारी, निर्धनता, अनेक आदि ऐसे कारण हैं जो अपराध के लिए उत्तरदायी हैं। लेकिन इसका कहीं भी इस जो सिद्धांत है, कहीं भी वो प्रभावित इसको नहीं करता या इसमें कोई इसका ज़िक्र नहीं किया गया। उसके अलावा लोम्ब्रोसो और उनके साथियों का अध्ययन क्षेत्र सीमित था, अतः उनके निष्कर्ष सही नहीं माने जा सकते। नेक्स्ट है, लोम्ब्रोसो द्वारा शारीरिक लक्षणों द्वारा अपराधी और गैर अपराधियों को अलग करना अवैज्ञानिक है। गोरिंग ने 12 वर्ष के अपने अध्ययन में पाया कि दोनों की शारीरिक रचना में आश्चर्यजनक समानता है। उसके अलावा गैरफैलो की यह बात भी सही नहीं है कि अपराधियों में दया भावना नहीं होती। कोई डाकू डाका डालकर संपत्ति गरीबों में बांट देते हैं। विभिन्न अपराधों के सौदे भी विश्वास और ईमानदारी पे किए जाते हैं। तो ऐसी जो चीज़ें हैं, ये सही नहीं है कि पूरी तरह से हम ये कह दें कि अपराधी जो हैं वो जन्मजात होते हैं। ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो एक परिवेश में रहने वाले जो उनमें से अपराध करता तो वो सभी अपराधी होते, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि उसके साथ में सामाजिक पर्यावरण जैसे गंदी बस्ती या सोहबत की बात हम कहते हैं, वो चीज़ें भी मायने रखती हैं और वो अपराध के कारण होती हैं। आज हमने इसमें बात करी अपराध के कारण संबंधी सिद्धांतों की, और कारण संबंधी सिद्धांतों में अपराधी जन्मजात होते हैं, जो लोम्ब्रोसो का मत है। अब दूसरा मत आता है कि जो अपराधी जन्मजात नहीं होते बल्कि बनाए जाते हैं, जो कि समाजशास्त्रीय अवधारणा है। इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।